हेलो हीवार्थ वेल्कम तो माई डिव चैनल फ्रेंड्स यूपी एल लिमिटेड इस कंपनी के बारे में मैंने आपको पहले ही यह पर बताया था कि स्टॉक को बाई कर लेना चाहिए और डिस्कुशन में मैं वह वीडियो का लिंक दे दूंगा आप वहाँ पर से जाकर देख लीजिए तब यह स्टॉक यह से 20% डाउन में ट्रेट करता था तब मैंने आपको बताया था कि स्टॉक को बाई करना चाहिए छोड़िए वह बात आप लोगों को अच्छी कंपनी यहापर पसंद नहीं आएगी आपको पीटी हुई कंपनी ही चाहिए लेकिन फिर भी लेक के लिए कोई एक अच्छा सा स्टॉक उस पॉर्टफोलियो का हिस्सा हो तो यूपील को आपको यहापर बाई करना चाहिए क्यों बाई करना चाहिए सबसे पहले आपको बता दू आप अगर चाहते हैं कि मैं ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट करो जिसका करजा कम हो तो यूपी के चलते बहुत से बड़ी बड़ी कंपनिया अपने employees को मतलब salary नहीं दे पा रही इस माहौल में इस market में भी UPL क्या कर रहा है अपना जो balance sheet के अंदर करजा है उस करजे को कम करने की कोशिस कर रहा है तो समझ सकते company कैसी है company का कामकाज कैसा है और company क्या करना चाहती है company सबसे प example तो आप देखी रहा है कि ये इस मंदी के माहौल में भी ये करोना वायरस के impact चल रहा है market में इसके बावजूद ये अपना करजा कम करने को लेकर यहापर लगा हुआ है तो आपको यहापर क्या करना चाहिए उन company के उपर invest करना चाहिए जो अपने employees को या पर salary नहीं दे पर हैं उनके उपर या फिर ऐसी company के उपर जो इस ऐसे माहौल में भी अपना करजा कम करने की कोशिश कर रहा है फैसला आपको करना है मैं सिर्फ आपको यहापर बता रहा हूँ अगर आप चाहते यूपील को अपने portfolio में रखने के लिए तो देखिए यहापर अगर आपका यहापर बाय करते तो आपका जो investment cost होगा वो होगा लगबग 41,300 मतलब 41,300 रुपए का आपका यहापर investment cost रहेगा अगर आप 100 यहापर long term के लिए मतलब 25 सालों के लिए यहापर खरीद रहे करना चाहते तो ही आप यहापर समझने की कोशिश कीजिए हम लोग यहापर से 20% क CAGR लेके चलते है 20% का अगर आप यहापर 20% CAGR लेके चलते है यह company उससे बहुत ज्यादा रिटन देती है मैं फिर भी यहापर 20% minimum 20% लेके चलता हूँ अगर आप 20% के CAGR से इसको अगर आप calculate करेंगे तो आप 25 साल बाद आपके पास आपका जो 41,000 है वो बन जाएगा 40,000,000 के आपके आसपास तो समझ सकते है UPL एक मतलब एक wealth creator की तरह आपका पैसा यह पर बढ़ाएगा तो ऐसी company आपके portfolio में होना चाहिए होना चाहिए ऐसी company आपके portfolio में अगर आप चाहते है इस company को buy करने की तो इस label के ऊपर आपको ऐसी company कंपनियों को long term के लिए बाइ करना चाह मतलब जो impact है वो इंडिया को पर बराबर रहेगा मतलब खेती बाड़ी अगर नहीं होगा तो मतलब लोग क्या खाएंगे लोग क्या mobile को चबा कर खाएंगे लोगों को तो वही सबजी खाना वही चाबल खाना तो मतलब खेती बाड़ी यहापर agricultural theme जो है वो जिन्दे की भर चलेगा जब तक दुनिया रहेगा तब तक चलेगा और यह company उस खेती बाड़ी के जो मतलब plants होते है उनके उपर कीड़े माकोड़ा वगार यहापर मतलब कह सकते है जो उनका medicine बनाने का काम कज़ गरते fertilizer means एक तरह से आप समझ लीजे वो खेती बाड़ी का जो सर्जी होता उनका medicine बनाता है यह company तो यहाँ पर आप समझ सकते company का business कैसा है इनका business हमेसा चलेगा इनका business का demand हमेसा रहेगा हो सकता है हो सकता है कोई एक साल या पर कोई एक दो तीन साल ऐसे sectors के लिए अच्छा ना चले लेकिन अगर आपका नजरिया लंबे वक्त के लिए है मतलब invest करना चाहते तो यह आपके लिए number one company है अगर आप यहाँ पर कोई telecom sector में पैसा लागाएंगे कोई IT sector में पैसा लागाएंगे तो वो भी चलेंगे वो भी चलेंगे ऐसा नहीं कि उनका demand नहीं रहेगा अगर मतलब वाल्ड को अगर यहाँ पर मतलब दुनिया को अगर तरक करना है तो सब कुछ चाहिए यह पर सब कुछ चाहिए तरक की करने के लिए आपर IT भी चाहिए metal भी चाहिए यह पर आगर कह सकते तो telecom भी चाहिए मतलब सब कुछ चाहिए लेकिन इन सबसे ओपर अगर कोई चीज चाहिए तो वो है खाना खाना तो चाहिए ना जिंदा र बाकि आप सोचिए मैं अगर मैं गलत कह रहा हूं तो वीडियो को डिसलैक कर देना मैं समझ जाओंगा कि मैंने गलत बोला था लेकिन यह पर आपका पैसा 100% बनेगा यह पर चिंता मत कीजिए और यह कंपनी डिवीडेंट भी मतलब बहुत अच्छा तो नहीं लेकिन अगर आ जादा का एक क्वाटर में माल बेजती है बायर कोर्परेंट इंडिया उससे भी यह पर जादा का माल बेजती तो समझ ने कंपनी बहुत बड़ी है एक सो बीमें यू पियल अपना काम कज़ करती है 120 डे सो में इंडिया को छोड़ कर 119 देशों में ये कंपणी अपना काम काच करती है तो समझे सकते है कंपणी कितनी बड़ी है कंपणी का काम कैसा है उसके बाद भी अगर आपको लगता है कि मुझे ऐसे सेक्टर में पैसे नहीं लगना है तो ना लगाईए आपका पैसा है आपके काम था यहाँ पर आपको एवार करना आपको यहाँ पर जानकारी प्रोवाइड करना कि यूपील क्या कर सकता है और इसने बहुत तगड़ी रिटन दी है मतलब इसका अगर पिछला ट्रैक रेकॉर्ड आप देखे तो आप देखकर धंग रहे जाएंगे और इस कंपनी का जो 52 एक हाई है वो 709 रुपी के असपस है और 52 एक लो जो है वो मतलब 200-200 रुपी के असपस यहाँ पर 52 एक लो निकल कर रहे तो यहाँ पर आपको एक अच्छा मौका दे रहा है यूपील यहाँ पर खरीदारी करने के लिए तो मतलब खरीदारी कर लीजी एक बार में बना लगाए धीरे-धीरे मतलब 3-4-5 खिष्टों के अंदर यहाँ पर पैसा लगाए आपका रिस्क भी वहाँ पर मतलब कम से कम होगा और सौट्टम के अंदर अगर आपको यहाँ पर बॉलेटिलिटी दिखती है मार्केट के उपर तो उस बॉलेटिलिटी से डरिये मत क् पैसा नहीं बना पाएंगे आपको यहाँ पर धीरेज से काम लेना होगा आपको यहाँ पर पेसेंस दिखाना होगा तो हो सकता है सौट्टम में आपका पैसा 20% बन जाए उसके बाद आगर आप निकल जाते तो वो मर्जी आपकी प्रॉपिट में निकल जाना अगर लॉस ह मैं कहूंगा लॉंग टर्म के लिए होल्ड करना ही एक अच्छी रनीती होगी आपको समझा पाई यह पर क्या करना चाहिए विडियो अगर आपको जरा सभी अच्छा लगा तो एक बड़ा सा लाइक करना बेकार लगे तो दिल से डिसलाइक कीजिए अगर आपको लगता है चैनल को सबस्क्राइब करना चाहिए तो सौख से कीजिए ठैंक यू फेंड्स